बच्चों, प्रथम विश्व युद्ध यानी कि वर्ल्ड वॉर फ़र्स्ट की हम आज बात कर रहे हैं। इसकी शुरुआत 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया द्वारा सर्बिया पर आक्रमण करने के बाद हुई। इसमें कुल सैंतीस देशों ने भाग लिया। यह युद्ध कुल चार वर्षों तक चलने के बाद 11 नवंबर 1918 को समाप्त हुआ। मित्रों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं कि युद्ध में शामिल होने वाले देशों के क्रम क्या थे। जी हाँ दोस्तों, जर्मनी ने 1 अगस्त 1914 को रूस पर और 3 अगस्त 1914 को फ्रांस पर आक्रमण कर दिया। इसके बाद 8 अगस्त 1914 को इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। 26 अप्रैल 1915 को इटली प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। 6 अप्रैल 1917 को अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ, क्योंकि जर्मनी के यू बोट द्वारा इंग्लैंड के लुसितानिया नामक जहाज़ को डुबो दिया गया था। इस जहाज़ में मरने वाले ग्यारह लोगों में 128 व्यक्ति अमेरिका के। मित्रों 1914 से 1919 के मध्य यूरोप, एशिया और अफ्रीका तीन महाद्वीपों के जल, थल और आकाश में प्रथम विश्व युद्ध लड़ा गया। इसमें भाग लेने वाले देशों की संख्या, इसका क्षेत्र और इससे हुई क्षति के अभूतपूर्व आंकड़ों के कारण ही इसे विश्व युद्ध कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध लगभग बावन महीने तक चला, यानी कि 52 मंथ्स, और उस समय की पीढ़ी के लिए यह जीवन की दृष्टि बदल देने वाला अनुभव था। करीब आधी दुनिया हिंसा की चपेट में चली गई और इस दौरान अनुमानतः एक करोड़ लोगों की जान गई और इससे दुगने लोग घायल हुए। मित्रों, इसके अलावा बीमारियों और कुपोषण जैसी घटनाओं से भी लाखों लोग मरे। विश्व युद्ध खत्म होते होते चार बड़े साम्राज्य रूस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और उस्मानिया ढह गए। यूरोप की सीमाएँ फिर से निर्धारित हुईं और अमेरिका निश्चित तौर पर एक सुपर पावर बनकर उभरा। प्रथम विश्व युद्ध से जुड़े तथ्य इस प्रकार हैं। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अब हम बात करेंगे उन विषयों में, उन महत्वपूर्ण विषयों के विषय में जो हम सभी के लिए जानना अत्यंत ही आवश्यक है। प्रथम विश्व युद्ध में क्या-क्या चीज़ें हुई थी, अब मैं आपको पॉइंट बाई पॉइंट बताऊँगी, तो वीडियो ध्यान से आगे का ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, नंबर वन पर है कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत 28 जुलाई 1914 ईस्वी में हुई। नंबर दो, प्रथम विश्व युद्ध चार वर्ष तक चला। नंबर तीन, सैंतीस देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया। नंबर चार, प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण जो था वो था ऑस्ट्रिया के राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या। नंबर पाँच पर बात करेंगे दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में प्रथम विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान राष्ट्र संघ की स्थापना था।
दोस्तों, नंबर छः पर प्रथम विश्व युद्ध के दौरान दुनिया मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र दो खेमों में बट गई। नंबर सात, धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व जर्मनी के अलावा ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली जैसे देशों ने भी किया। नंबर आठ, मित्र राष्ट्रों में इंग्लैंड, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस तथा फ्रांस थे। नंबर नौ, गुप्त संधियों की प्रणाली का जनक बिस्मार्क था। नंबर दस, ऑस्ट्रिया, जर्मनी और इटली के बीच त्रिगुट का निर्माण अठारह ईस्वी में हुआ। दोस्तों, नंबर ग्यारह पर सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था काला हाथ थी। नंबर बारह, रूस जापान युद्ध का अंत अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्टा से हुआ। नंबर तेरह, मोरक्को संकट 1906 ईस्वी में सामने आया। नंबर चौदह, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने रूस पर 1 अगस्त 1914 ईस्वी में आक्रमण किया। नंबर पंद्रह, जर्मनी ने फ्रांस पर हमला 3 अगस्त 1914 ईस्वी में किया। नंबर 16, इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में 8 अगस्त 1914 ईस्वी को शामिल हुआ। नंबर 17, प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन थे। नंबर 18, जर्मनी के यू बोट द्वारा इंग्लैंड लुसितानिया नामक जहाज को डुबोने के बाद अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ, क्योंकि लुसितानिया जहाज पर मरने वाले ग्यारह लोगों में 128 व्यक्ति अमेरिकी थे। नंबर 19, इटली मित्र राष्ट्र की तरफ से प्रथम विश्व युद्ध में 26 अप्रैल 1915 ईस्वी में शामिल हुआ। नंबर 20 पर हम बात करते हैं दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध 11 नवंबर 1918 ईस्वी में खत्म हुआ। नंबर 21 पर बात करेंगे दोस्तों कि पेरिस शांति सम्मेलन 18 जून 1919 ईस्वी में हुआ। नंबर 22, पेरिस शांति सम्मेलन में 27 देशों ने भाग लिया। नंबर 23, वर्साय की संधि जर्मनी और मित्र राष्ट्रों के बीच 28 जून 1919 ईस्वी में हुई। युद्ध के हर्जाने के रूप में जर्मनी से 6 अरब 50 करोड़ की राशि मांग की गई थी। दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारतीय सेना, जिसे हम कभी-कभी ब्रिटिश भारतीय सेना भी कहा जाता था और कहा जाता है, ने प्रथम विश्व युद्ध में यूरोपीय, भूमध्य सागरीय और मध्य पूर्व के युद्ध क्षेत्रों में अपने अनेक डिवीजनों और स्वतंत्र ब्रिगेडों का योगदान दिया। जी हाँ दोस्तों, 10 लाख भारतीय सैनिकों ने विदेशों में अपनी सेवाएँ दी थी, जिनमें से बासठ हजार सैनिक मारे गए और अन्य घायल हो गए थे। युद्ध के दौरान कुल मिलाकर चौहत्तर हजार एक सौ सत्तासी भारतीय सैनिकों की मौत हुई थी।
दोस्तों, आगे हम बात करते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध की ज़मीन यूँ तो यूरोप में थी, पर बहुत से देश दूर रहकर भी इसमें शामिल थे। इन्हीं देशों से जुड़ी हुई पाँच अहम कहानियाँ जिन्हें कभी भुलाया नहीं जाना चाहिए। चलिए दोस्तों, आगे उस विषय में बात करते हैं। दोस्तों, यूरोप के लिए पहले विश्व युद्ध के महत्व पर कोई विवाद नहीं है। इस युद्ध ने इस महादेश का राजनीतिक नक्शा दोबारा तैयार किया और 20वीं सदी के विकास के लिए ज़मीन तैयार की। हालाँकि पहले विश्व युद्ध में यूरोप से बाहर के देशों में भी बहुत कुछ हुआ, जिसका इन इलाकों पर दूरगामी असर पड़ा। नंबर एक पर हम बात करते हैं दोस्तों कि प्रशांत क्षेत्र के जर्मन उपनिवेश उन इलाकों में जंग लेकर गए। जापान अपने सहयोगी ब्रिटेन की मदद के लिए आगे आया और अपने किनारों पर उसने राजनीतिक लिहाज से अहम ठिकानों पर कब्जा कर लिया। खास तौर से अपने प्रतिद्वंदी रूस को चुनौती देने के लिए पीले सागर के तटवर्ती इलाके में सिंगताओ पोर्ट पर एक भयानक युद्ध लड़ा गया। पचास हजार जापानी सैनिकों ने दो महीने तक यह लड़ाई लड़ी। इस जीत के साथ जापान ने चीन पर लंबे समय के लिए प्रभुत्व हासिल किया। जापान के बढ़ते असर ने दुनिया की ताकतों को भी चिंता में डाल दिया। मित्रों, नंबर दो पर बात करते हैं कि पहले विश्व युद्ध के दौरान अफ्रीका पर नियंत्रण के आखिरी संघर्ष को अफ्रीकी थिएटर माना जाता है। इसके खत्म होने तक जर्मन उपनिवेश अलग-अलग ताकतों में विभाजित हो गए थे और इसके नतीजे में कुछ देशों ने आज़ादी हासिल कर ली। हालाँकि जिस बात की चर्चा कम होती है वो यह है कि कैसे युद्ध के दौरान लाखों अफ्रीकी लोगों को उनकी मर्जी से और कई बार जबरन हथियारों और रसद की ढुलाई के काम में दोनों पक्षों की ओर से इस्तेमाल किया गया। बीमारी और थकान के कारण इनमें से एक लाख लोगों की मौत हो गई। अफ्रीकी लोगों के मरने की दर यूरोप में पश्चिमी मोर्चे पर जंग लड़ रहे सैनिकों के बराबर ही थी। दोस्तों, नंबर तीन पर बात करते हैं ओटोमन साम्राज्य को तब यूरोप का बीमार आदमी कहा जाता था। पहले विश्व युद्ध की शुरुआत के बहुत पहले ही उसका पतन शुरू हो गया था, लेकिन वह बिना जंग लड़े किसी विदेशी हित के आगे झुकने को तैयार नहीं।
जी हाँ दोस्तों, ब्रिटेन के कब्जे वाले इलाकों में तुलनात्मक रूप से कुछ छोटी-छोटी लड़ाइयाँ हुईं, जिसका नतीजा बाद में इराक, फ़लस्तीन, सीरिया और लेबनान के रूप में सामने आया। उन्नीस सौ बासठ में आई फ़िल्म लॉरेंस ऑफ़ अरेबिया ने अरब विद्रोह को सिनेमा के पर्दे पर अमर कर दिया। यहाँ शक्ति के बंटवारे में यहूदियों को बहुत सी छूट मिल गई और एक बड़े अरब राष्ट्र की स्थापना के लिए हुआ अरब विद्रोह नाकाम हो गया। इस सब की वजह से इस इलाके में निराशा और गुस्सा बहुत बढ़ गया और कई विशेषज्ञ मानते हैं कि वह आज भी पूरे मध्य पूर्व को तनाव दे रहा है। नंबर चार, ओटोमन और रूसी साम्राज्यों की लड़ाई में एक विध्वंस अभियान अर्मेनिया में चला। अर्मेनिया में ओटोमन साम्राज्य के सैनिकों ने अल्पसंख्यक अर्मेनियाओं समुदाय को इकट्ठा कर उनमें से बहुतों को मार डाला। बाकियों को जबरन मजदूरी या फिर सीरिया के रेगिस्तान में मरने के लिए छोड़ दिया गया। तुर्की इस नरसंहार से इनकार करता रहा है, लेकिन हाल ही में तुर्की के राष्ट्रपति रेचप तैयब एर्दोवान ने पहली बार इस दौरान मारे गए लोगों के परिजनों से माफ़ी मांगी है। अब दोस्तों लास्ट में नंबर पाँच पर हम बात करते हैं कि इसके साथ ही यह भी नहीं भूला जाना चाहिए कि करीब 10 लाख भारतीय सेना के जवानों ने विश्व युद्ध के यूरोपीय, अफ्रीकी और मध्य पूर्व के मोर्चों पर जंग लड़ी। जी हाँ दोस्तों, भारत ने युद्ध में सहायता ब्रिटेन की राजनीतिक गुलामी से मुक्ति पाने की उम्मीद में की थी। यह उम्मीद तो पूरी ना हो सकी, लेकिन इसने देश में आज़ादी की लड़ाई को तेज ज़रूर कर दिया। युद्ध में सत्तर हजार से ज़्यादा भारतीय सैनिक मारे गए। तो दोस्तों ये थी वो मुख्य बातें, ये वो मुख्य कहानियाँ। ये तो हमारा अब इतिहास बन चुकी हैं दोस्तों, लेकिन हमें आपको, हम सभी भारतीयों को इस विषयों में ज्ञान होना चाहिए, इस विषयों में चर्चा होनी चाहिए और हमें जागरूक होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी के लिए। तो दोस्तों आज का जो वीडियो था जिसमें मैंने आपको प्रथम विश्व युद्ध से जुड़ी हुई करीब करीब समस्त जानकारियाँ दे दी हैं। अभी तक मैंने आपको हर एक चीज़ बताई है। यदि कुछ भी इसमें छूट गया हो या इससे अधिक आप कुछ भी जानना चाहते हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। द्वितीय विश्व युद्ध का भी वीडियो बहुत जल्द आएगा दोस्तों। आज के वीडियो में यदि जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो पे एक लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।
और द्वितीय विश्व युद्ध से जुड़ी हुई आप किस विषय में जानकारी चाहते हैं वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वैसे मेरा पूरा प्रयास होगा कि जब मैं द्वितीय विश्व युद्ध का वीडियो लाऊंगी आपके लिए तो उसमें संपूर्ण जानकारी होगी, जिस प्रकार से प्रथम विश्व युद्ध की मैंने आपको संपूर्ण जानकारी देने का पूरा पूरा प्रयास किया है।
तो थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। बहुत जल्द मिलेंगे हम लोग नए वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए इतना ही। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो, मेरे द्वारा बताई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो पे एक लाइक जरूर करें। चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।